दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं उर्मिलेश। Bilkis Bano के मामले में बड़े बड़े खुलासे हुए हैं दोस्तों। ऐसे रहस्योद्घाटन हुए हैं जिनके बारे में हम अंदाज नहीं लगा सकते थे। कम से कम मीडिया में इस तरह की स्पेकुलेशन बहुत कम की गई थी। लेकिन अगर आपको याद होगा तो हमने NewsClick के अपने वीडियो में उसी समय कहा था कि Bilkis Bano के बलात्कारियों और उनके परिजनों के हत्यारों को जो मुक्ति दी गई है, रिलीज किया गया है जेल से, ऐसे सजा याफ्ता कैदियों को जिनके अपराध भयानक हैं, नृशंस हैं, वो महज गुजरात सरकार का फैसला नहीं हो सकता। हो न हो केंद्र की मंजूरी जरूर उसमें रही होगी। केंद्र की मंजूरी आधिकारिक हो या इशारे हों या संकेत हों, इस बात को हमने पहले भी कहा था और अब वो ठोस साक्ष्यों के साथ, सबूतों के साथ देश के सामने आ गया है। कैसे आया यह भी बहुत दिलचस्प है। इसकी खोज मीडिया की तरफ से नहीं हुई, गुजरात सरकार के अपने हलफनामे में यह बात सामने आ गई और वो हलफनामा गुजरात सरकार से सुप्रीम कोर्ट ने जो मांगा उसमें उन्होंने स्वीकार किया कि 11 जुलाई 2022 को भारत सरकार के केंद्रीय गृह मंत्रालय यानी केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से इस बात के लिए मंजूरी ले ली गई थी कि जो 11 कन्विक्ट हैं Bilkis Bano के बलात्कार कांड के, हत्याकांड के, जो उनके परिजनों के, उनकी बच्ची 3 साल की बच्ची के भी हत्या करने वाले, उनको सजा याफ्ता लोगों को जो 15 अगस्त को देश की आजादी के दिन, और वह भी 75 साल पूरे हो रहे आजादी के दिन, 75 साल जिस दिन हुआ था उस दिन रिलीज किया जाए, उस दिन उनको मुक्त किया जाए। ये जो फैसला गुजरात सरकार का था वो केंद्र की मंजूरी के साथ था। ये जो रहस्योद्घाटन है ये उस याचिका की सुनवाई के दौरान मांगा गया था सुप्रीम कोर्ट द्वारा गुजरात सरकार से, जिसे इस देश की 4 महिला नेत्रियों ने, 4 महिला नागरिक अधिकार कार्यकर्ताओं ने, जो महिलाओं के अधिकार के लिए लड़ती हैं, जो जिनके अपने विचार हैं, इन 4 लोगों ने जो याचिका दी थी उनकी सुनवाई के दरमियान ये चीज सामने आई है। बहुत बड़ी घटना है।
और मैं समझता हूं कि ये टर्निंग पॉइंट है पूरे के पूरे हमारे क्राइम और पनिशमेंट के मौजूदा जो सोच, जो पद्धति है, जो एक सिलसिला है, जो पिछले आठ दस सालों में हम लगातार देख रहे हैं। तो दोस्तों, ये हम आपको पहले बता दें कि ये जो ग्यारह लोग सजा याफ्ता कैदी जो रिलीज किए गए, इनके बारे में एक और बहुत बड़ा पर्दाफाश हुआ है और वो पर्दाफाश इंडियन एक्सप्रेस ने बहुत प्रमुखता से छापा है। और इंडियन एक्सप्रेस ने प्रमुखता से ये छापा है कि ये जो लोग छोड़े गए केंद्र की मंजूरी और राज्य सरकार की पहल पर, इनमें से एक को छोड़कर सभी लोग एक हजार दिन, यानी जितने दिन तक वो जेल में बंद थे उसमें एक हजार दिन वो जेल से बाहर या तो पेरोल पर थे या उनको टेम्पररी बेल मिली हुई थी, यानी उनको अस्थायी जमानत मिली हुई थी। एक हजार दिन का मतलब होता है तकरीबन तीन साल। उसमें एक सज्जन है, सज्जन कह सकते हैं, माने एक सजा याफ्ता महोदय हैं, वो नौ सौ अट्ठानवे दिन, नौ सौ अट्ठानवे दिन उनको छुट्टी मिली हुई थी उनके सजा याफ्ता कैदी जीवन के दरमियान। अब आप कल्पना कीजिए कि कैसा देश ये बन रहा है, कैसा राज बन रहा है, कैसा निजाम है और कैसा हमारा संविधान को चलाने वाली जो मशीनरी है वो किस तरफ ले जा रही है इस देश को, न्याय व्यवस्था को। दिलचस्प बात यह है कि इसी दरमियान अभी तीन चार दिन पहले अपने देश के माननीय प्रधानमंत्री जी का एक बहुत जबरदस्त बयान, बहुत जबरदस्त बयान आ, सुना गया और उस बयान में प्रधानमंत्री जी कहते हैं, जब न्याय मिलते हुए दिखता है तो देशवासियों का संवैधानिक संस्थाओं में भरोसा उतना ही बढ़ता है, उतना ही बढ़ता है। माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी ये बात कह रहे हैं देश के विधि मंत्रियों और विधि जो सचिव हैं, यानी कानून विभाग के लॉ सेक्रेटरी जो हैं, उनकी एक सालाना कॉन्फ्रेंस में जो गुजरात में ही आयोजित की गई थी। अब सवाल यह है कि जब न्याय मिलता हुआ दिखता है तो क्या न्याय स्टैन स्वामी के मामले में मिलता हुआ दिखा? क्या न्याय bilkis bano के मामले में होता हुआ दिखा?
क्या न्याय तिस्ता सीतलवाड़ के मामले में होते हुए दिखा? क्या न्याय जीएन साई बाबा के मामले में होते हुए दिखा? क्या न्याय उमर खालिद के मामले में होता हुआ दिखा? क्या आनंद तेलतुंबड़े और गौतम नौलखा के मामले में न्याय होते हुए दिखा? क्या छत्तीसगढ़ के आदिवासियों के नृशंस हत्याकांड पर पिटीशन दायर करने वाले आदिवासी और उनमें से एक और हिमांशु कुमार गैर आदिवासी, क्या इनकी पिटीशन पर जो फैसला आया और पिटीशन दायर करने के इल्जाम में हिमांशु कुमार पर जुर्माना तक लगा दिया गया, क्या तब न्याय दिखा? दोस्तों, इस वक्त देश की जेलों में सैकड़ों की संख्या में राजनीतिक बंदी अलग-अलग ढंग से गिरफ्तार किए गए हैं। उन पर राजनीतिक आरोप भले न हो, लेकिन वे राजनीतिक लोग हैं, राजनीतिक कारणों से गिरफ्तार किए गए हैं। और उन पर आरोप क्या लगाए गए हैं कि वे दंगा कर रहे थे, वे देश के खिलाफ काम कर रहे थे। उमर खालिद की मीडिया के जरिए सरकार के प्रवक्ताओं और पार्टी के प्रवक्ताओं के जो बयानबाजियां हैं टेलीविजन चैनलों के जरिए, जो एक इमेज बिल्ड कर, कर दी गई, टुकड़े टुकड़े गैंग का आदमी, टुकड़े टुकड़े गैंग का आदमी, वो जो क्लिप चलाई गई, वो जो एक टेलीविजन चैनलों पर खबर चलाई गई, उसमें टुकड़े टुकड़े गैंग के रूप में उनको चिन्हित कर दिया गया। लेकिन ये बात हाई कोर्ट में भी सामने आ गई कि उसमें ऐसा कोई व्यक्ति शामिल नहीं था उस तरह के नारे लगाने वालों में जो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में पढ़ने वाला था। वे नकाबपोश लोग कौन थे, आज तक भारत सरकार की इंटेलिजेंस खोज नहीं पाई, लेकिन तोहमत लगा दी गई कन्हैया कुमार, उमर खालिद और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के अन्य छात्रों पर। इनमें से कोई इस तरह की नारेबाजी नहीं कर रहा था जिसके बारे में बाद में प्रचारित किया गया कि देश के खिलाफ नारे लगाए गए थे। तो ये स्थिति है कि नकाबपोश लोग आज तक नहीं दिखे जो नकाब लगाकर उल्टे सीधे नारे लगा रहे थे, लेकिन जो छात्र नेता, छात्र कार्यकर्ता जेएनयू के, जो देशभक्त है, जो समझदार है, जो इंटेलेक्चुअली साउंड है, जो अपनी आवाज बुलंद करता है न्याय के लिए, उनको बता दिया गया कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग वाले हैं। तो दोस्तों, टुकड़े टुकड़े गैंग का इंतजाम करने वाले, उनका प्रबंधन करने वाले निर्दोष लोगों पर टुकड़े टुकड़े गैंग का होने का आरोप लगा देते हैं और उनको देश के बड़े हिस्से में मंजूरी मिल जाती है। यह है मीडिया की ताकत, यह है टेलीविजन की ताकत।
झूठ को सच और सच को झूठ बनाने बनाने की अद्भुत क्षमता इस वक्त भारतीय टेलीविजन ने एडॉप्ट कर लिया है, हासिल कर लिया है और इसके लिए सत्ता उसके साथ है। वो सत्ता के का एक तरह से भोंपू बना हुआ है। Bilkis Bano के मामले में आखिर टेलीविजन चैनलों ने एक भी डिबेट क्यों नहीं कराई? क्या आप पूछ सकते हैं? क्या हम आप सवाल कर सकते हैं? एक भी एक भी डिबेट टेलीविजन चैनलों ने क्यों नहीं कराई Bilkis Bano पर? अखबारों ने, खासकर हिंदी अखबारों ने वो खबर क्यों नहीं छापी? सुप्रीम कोर्ट में दायर हलफनामे की बात है। इंडियन एक्सप्रेस और हिंदुस्तान टाइम्स ने संभवतः कुछ ही अखबारों ने अंग्रेजी में भी छापा और वेबसाइटों में हर जगह, क्योंकि सरकार सबसे अधिक परेशान इसीलिए वेबसाइटों से है। कल्पना कीजिए कि सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर होता है और हिंदी के अखबार खामोश रह जाते हैं, अंग्रेजी के भी कई अखबार खामोश रह जाते हैं, टेलीविजन पर कोई डिबेट नहीं होती है। आज भी जब इंडियन एक्सप्रेस ने छाप दिया है कि जो बलात्कारी थे, जो हत्यारे थे, उनको एक हजार दिन यानी तीन साल यानी बारह तेरह साल के दरमियान जो उनको आजीवन कारावास हुआ था, उसमें वो एक हजार दिन तीन साल तक छुट्टी पा चुके हैं, जमानत पा चुके हैं, पेरोल पा चुके हैं और इन्हें, इन लोगों के बारे में कोई खबर पहले कहीं नहीं देखी गई। और जब ये खबर सामने आ गई तब भी टेलीविजन चैनल बिल्कुल खामोश हैं, जैसे देश में कुछ हुआ ही नहीं है। तो ये स्थिति अपने देश के चैनलों की है। आज वो बल्कि कांग्रेस पर कृपा किए हुए हैं कि कौन जीतेगा कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव। अरे भाई, कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में उत्सुकता कितनी है कि Bilkis Bano के इस बड़े बिल, Bilkis Bano के मामले में इतने बड़े पर्दाफाश पर पूरा का पूरा मेन स्ट्रीम टेलीविजन चैनल खामोश है, अखबार खामोश हैं, कुछ एक अंग्रेजी अखबारों को छोड़कर। कौन नहीं जानता कि कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में खड़गे साहब भारी प्रचंड बहुमत से जीत रहे हैं, इसमें रहस्य कहाँ है? लेकिन उसको टेलीविजन को देखिए अगर आप हिंदी चैनलों को, तो उसको रहस्य के रूप में पेश किया जा रहा है, जैसे कौन जीतेगा, अब अब अगली बार कितना कितना वोट किसके ऐसा पास आ रहा है, कितने बजे खुलासा होगा। इतनी तो राहुल गांधी की पदयात्रा की भी खबरें नहीं आ रही हैं आई मीन टेलीविजन चैनलों पर, जितनी की इस चुनाव की के बारे में आ रही हैं, जिस चुनाव के बारे में पहले से ही निश्चित है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। तो सिर्फ इसलिए कि Bilkis Bano के मामले में उनको बताना ना पड़े, उनको खबर दिखाना ना पड़े, उनको डिबेट करानी ना पड़े, ये हाल है। और दोस्तों, हम जब जिन लोगों का नाम ले रहे थे, स्टैन स्वामी को जमानत नहीं मिली, पंद्रह दिन की भी जमानत नहीं मिली, यहां तो एक तीन साल की जमानत मिल गई, बारी बारी से तीन साल।
स्टेन स्वामी का अपराध क्या था? वो बलात्कार, हत्या, इस तरह के अपराधों से कोई रिश्ता नहीं, दूर दूर तक कल्पना में भी नहीं हो सकता था उनके। चौरासी साल का एक आदिवासी, बुजुर्ग आदिवासी, जीवन भर आदिवासियों और दलितों की सेवा करता रहा, उसे स्टेट के खिलाफ घोषित कर दिया गया और उसको तमाम तरह के आरोपों में जेल में ठूंस दिया गया क्योंकि भारतीय जनता पार्टी उसे पसंद नहीं करती थी झारखंड में, और वो वो व्यक्ति हिरासत में ही मर गया, उसको कोई जमानत नहीं मिली। इसी तरह से गौतम नवलखा, वो बीमार भी हैं। उमर खालिद, एक नौजवान पीएचडी स्कॉलर जो पीएचडी कर चुका है झारखंड के आदिवासियों पर, किसी विश्वविद्यालय में वो अब तक पढ़ा रहा होता, बेहद प्रतिभाशाली, लेकिन उसे भी इस तरह इल्जामात उस पर लगा दिए गए हैं कि उसकी छवि का दो छवि मर्दन तो हुआ ही है, उसे जमानत तक नहीं मिलने दी जा रही है। अभी भी जमानत नहीं मिली है, हाल ही में हाई कोर्ट में फैसला आया है। तो दोस्तों ये स्थिति है। तो हम कई बार सोच रहे हैं कि ये कौन सा देश हम बना रहे हैं, कैसा देश बना रहे हैं जहां हत्यारे, बलात्कारी तीन-तीन साल की जमानत पा जाते हैं बारी-बारी से, यानी कभी 40 दिन की, कभी 40 दिन की, कभी 40 दिन की, कभी 30 दिन की, और ऐसे लोगों को जमानत तक नहीं, जेल केवल। और दोस्तों जैसे ही चुनाव आता है, जैसे ही चुनाव उत्तर भारत में आता है, खासकर पंजाब, हरियाणा, हिमाचल जैसे स्टेट्स में, बाबा राम रहीम जो बलात्कार के मामले में कन्विक्टेड है, कन्विक्टेड है, और भी बहुत सारे मामले उसका पीछा कर रहे हैं जिनका फैसला जल्दी होना है, उसे जमानत मिल जाती है। हर चुनाव से पहले जमानत का पिछले कई सालों से एक इतिहास है, एक सिलसिला है। तो यह सब कुछ सामने हो रहा है और हमें ये कहा जा रहा है कि न्याय होते हुए जब दिखता है तो संवैधानिक संस्थाओं में विश्वास जनता का मजबूत होता है। दोस्तों पता नहीं कैसा देश हो गए हैं हम, कैसा समाज हो गए हैं हम, हमारा समाज, हमारा देश किधर जा रहा है और क्या हम सचमुच संवैधानिक एक संस्था के तहत हमारी न्याय व्यवस्था चल रही है? क्या सचमुच हम एक संवैधानिक लोकतंत्र के रूप में हमारा वजूद जीवंत रूप से कायम है? क्या हम लड़खड़ा नहीं रहे हैं? क्या हमारी संवैधानिकता संदिग्ध नहीं होती जा रही है? इन विषयों पर, इन चीजों पर बात करने की जरूरत है। निश्चित रूप से बात करना खतरनाक है, हम जानते हैं, बात करना भी उन्हें अपराध नजर आता है, लेकिन बात तो करनी होगी। अगर समाज और देश, संविधान, लोकतंत्र सबके बारे में सोचना है तो रिस्क तो लेना पड़ेगा, जोखिम तो लेना पड़ेगा। जहां हालात ये हैं कि लोग पूछ रहे हैं कि ये कौन सा देश होता जा रहा है, कैसा समाज होता जा रहा है, वहां अगर आप सवाल नहीं करेंगे तो आप पर आने वाली पीढ़ियां आप पर सवाल करेंगी कि आपने कैसा देश छोड़ा था नई जनरेशन्स को, नई पीढ़ियों को। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।